Hi newcomers, welcome to my channel जिसका नाम है एम्पायर ऑफ ई। जो 11 के जो जितने भी New students हो गए उनके लिए जो अगर किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की अगर आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए, अगर मैं नीट की बात कर रहा हूँ, जे डबल ई की बात कर रहा हूँ, MHTCET या किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के बारे में अगर कोई भी इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए होगी तो आप इजीली लॉग ऑन कर सकते हो W W W dot Ankush Gutte dot com पर। तो सबसे तो पहले मैं यहाँ पे क्लियर करना चाहता हूँ कि 11th standard में फिजिक्स के दो अलग अलग कंपार्टमेंट्स हैं। अगर मैं फर्स्ट कंपार्टमेंट की बात करता हूँ तो उसे हम स्टेट बोर्ड कहते हैं और सेकंड कोड कहते हैं एनसीईआरटी। पर जो आपका MHTCET का पेपर जो डिज़ाइन होता है वो स्टेट बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू होता है, और जो ऑल ओवर इंडिया में एग्जाम्स कंडक्ट किए जाते हैं like A I triple E, like NEET and like J double E, ऐसे बहुत सारे एग्जाम्स हैं जो प्राइवेट इंस्टीट्यूशन में एडमिशन लेने के लिए यूज़ किए जाते हैं। उसके लिए एनसीईआरटी का सिलेबस फॉलो होता है जिसे हम सीबीएसई कहते हैं। ठीक है, तो रही बात सारे इंट्रोडक्शन के लेक्चर के बारे में, वो वीडियो मैं आपको बाद में अपलोड कर दूंगा। अभी तो मेरा मोटो यही रहेगा कि जितना जल्दी हो सके फर्स्ट यूनिट को टच कीजिए। अगर मैं एनसीईआरटी की बात करता हूँ तो पहले यूनिट का नाम है फिजिकल वर्ल्ड, पर अगर मैं स्टेट बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू देखता हूँ तो पहले यूनिट का नाम है यूनिट एंड मेजरमेंट। एक्चुअली दोनों में डिफरेंस क्या है, देखा जाए तो दोनों में 75% सिलेबस सेम है, पर जितना भी पार्ट यूनिवर्स के बारे में और गैलेक्सी के बारे में वो थोड़ा एक्सटर्नल जो पार्ट है वो एनसीईआरटी के पहले चैप्टर में दिया गया है, उसको भी मैं कवर कर दूंगा। पर पहले यूनिट में एंट्री करने से पहले फिजिक्स के कुछ बेसिक फंडामेंटल्स आपके क्लियर होने चाहिए, जिसको आप आराम से पढ़ सकते हो, आराम से उसके यूनिट्स आपको पता होने चाहिए, क्वांटिटी को किस पैरामीटर से शो करते हैं ये भी आपको पता होनी चाहिए, और ये एक्चुअली स्केलर क्वांटिटीज कौन सी होती है, वेक्टर क्वांटिटीज कौन सी होती है, ये भी आपको पता होना चाहिए। अगर आप अप्रोक्सीमेटली 40 टू 50 फिजिकल क्वांटिटीज आपको इजीली पता होते हैं तो आपको यूनिट नंबर 1 में कोई भी दिक्कत नहीं जाएगी इजी अंडरस्टैंड करने के लिए। और वैसे भी मैंने वो मैंने मेरे 11th standard के बच्चों को यही रिक्वेस्ट रहेगी कि यूनिट नंबर 1 अच्छे से पढ़िए। अगर आपका यूनिट नंबर 1 में कोई सभी फंडे क्लियर है, अब अगर आपको यूनिट नंबर 1 में कोई भी कंफ्यूजन नहीं है तो एग्जैक्टली श्योर है आपको अगले वाले यूनिट्स में कोई भी प्रॉब्लम नहीं जाएगा। मैक्सिमम टाइम क्या होता है, बच्चों को फिजिक्स बहुत ही बोरिंग लगता है, पर फिजिक्स मेरे हिसाब से बोरिंग नहीं है, सिर्फ आपको उसको समझना है और रियल लाइफ में जो भी चीज़ें हो रही है उसके साथ उसको कंपेयर करना है। फिजिक्स की कोई भी कंसेप्ट रिमेम्बराइज करने के लिए उसका एप्लीकेशन पता होना चाहिए। जैसे कि अगर मैं किसी बॉडी को धक्का देता हूं तो उसे हम एक्सटर्नल फोर्स कहेंगे। अगर किसी भी बॉडी को धक्का देने के बाद बॉडी जगह से मूव होती है तो बॉडी उसकी कंडीशन चेंज करती है from rest to the motion, और body some amount of distance cover करती है जिसे फिजिक्स में कहा जाता है डिस्प्लेसमेंट। ऐसे कुछ बहुत सारे पैरामीटर्स है जिस पैरामीटर को मैं एप्लीकेशन वाइज आपको बताऊंगा इजी उसको लर्न करने के लिए। ओके, सो जितना हो सके थोड़ा स्क्रीन पे फोकस कीजिए और मेरे कंसेप्ट को अच्छे से समझने की कोशिश कीजिए। अगर देखा जाए बेसिक फंडामेंटल क्वांटिटीज के बारे में सबसे पहले मैं आपको पढ़ाना चाहूँगा from the first bit, that is the difference between the scalar and vector. अभी भी बहुत सारे बच्चों को कंफ्यूजन होता है कि ये स्केलर का मतलब क्या होता है और वेक्टर का मतलब क्या होता है। मैं यहाँ पे पहले क्लियर करना चाहता हूँ। So give your maximum concentration on the screen. अगर मैं मैथमेटिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू देखता हूँ, there are two types of quantities in the physics. The first called as a scalar quantity and the second called as a vector quantity. बहुत ही सिंपल है। अगर मैं इनके डेफिनेशन की बात करता हूं, the quantity which are having magnitude only called as scalar quantity. ठीक है, इसका मतलब क्या है, जिस क्वांटिटी को सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है। एक्चुअली जो मैग्नीट्यूड वर्ड है ना, वो स्टैंडर्ड वर्ड है फिजिक्स में, जो मैक्सिमम टाइम मैथमेटिक्स में इसको वैल्यू के साथ कंपेयर किया जाता है। जैसे कि अगर मैं मेरे बॉडी का वेट मेजर करता हूँ तो जस्ट कंसिडर कीजिए 70 केजी, तो ये जो 70 केजी है ना, उसको मैथमेटिक्स में वैल्यू कहा जाता है, पर फिजिक्स में उसको स्टैंडर्ड वर्ड में मैग्नीट्यूड कहा जाता है। तो स्केलर का मतलब क्या होता है, जिस चीज़ को सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है बट डायरेक्शन नहीं होती, I said direction नहीं होती, उसे स्केलर क्वांटिटी कहा जाता है। पर अगर किसी क्वांटिटी में both magnitude and direction available होंगे तो उसे हम वेक्टर क्वांटिटी कहेंगे। तो मैं वेक्टर क्वांटिटी की भी डेफिनेशन यहाँ पे मेंशन करता हूँ। The quantity which are having, I said both magnitude as well direction. मैंने आपसे पहले ही कहा था, जिसको डायरेक्शन नहीं होती उसे हम स्केलर कहेंगे, जिसको डायरेक्शन होती है उसे हम वेक्टर कहेंगे, कॉल्ड एज वेक्टर क्वांटिटी। फिर भी आपको ये समझ में नहीं आया तो आपको मैं एक इजी एग्जांपल बताता हूँ, जिस एग्जांपल को आप इन दो क्वांटिटी के साथ कंपेयर कर सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो, अगर आपने एक मोबाइल टेबल पे रखा है, उस मोबाइल का कुछ ना कुछ मास होगा। जस्ट मैं इमेजिन करता हूँ कि उस मोबाइल का मास है 200 ग्राम। अगर उसका 200 ग्राम उसका मास होता है तो उसे हम स्केलर कहेंगे, क्योंकि वो मोबाइल अभी रेस्ट कंडीशन में है, क्योंकि मैंने उसको टेबल पे रखा है। पर जैसे ही आप मोबाइल को उठाते हो और किसी दूसरे के तरफ फेंकते हो तो उसमें डायरेक्शन आ जाएगी। जब तक वो मोबाइल टेबल पे था तो उसे हम स्केलर क्वांटिटी कहेंगे, पर जब आप मोबाइल को फेंकते हो दूसरी जगह पे, इसका मतलब मैंने मोबाइल पे एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई किया और जो मोबाइल की जो कंडीशन थी पहले रेस्ट में, अभी आ गई मोशन में। तो सिंपल सा लॉजिक है, जितने भी बॉडीज रेस्ट कंडीशन में होती है उसे हम स्केलर क्वांटिटीज कहते हैं, पर अगर कोई बॉडी मोशन में आती है तो उसे कहा जाता है वेक्टर क्वांटिटीज। वैसे कौन से क्वांटिटीज है उसको हम स्केलर कहेंगे। लाइक एग्जांपल है मेरे पास, लाइक सपोज किसी बॉडी का मास किसी बॉडी का वेट, कॉमा एक्सेट्रा। क्योंकि अगर किस कोई बॉडी का मास और कोई बॉडी का वेट जो होता है वो स्केलर क्वांटिटी में आता है, जिसके ऊपर बार नहीं लिखा जाता। वेक्टर क्वांटिटी कैसे आइडेंटिफाई की जाती है? अगर मैं किसी सपोज पैरामीटर्स के ऊपर ऐसा बार देता हूँ या डायरेक्शन देता हूँ, उस डायरेक्शन का मीनिंग होता है कि ये वेक्टर क्वांटिटी से नॉमिनेट किया जाता है। ओके, समटाइम्स क्या होता है, सिर्फ रेफरेंस बुक में आपको ये एरो दिखेगा, नॉर्मली हम इसको सिर्फ एक सिंगल लाइन से शो करते हैं। जैसे कि अगर कोई टू व्हीलर या फोर व्हीलर अगर रोड से जाती है तो उसमें कुछ ना कुछ वेलोसिटी होगी जिसको हम वी बार से शो करते हैं, उसका कुछ ना कुछ एक्सेलरेशन भी होगा जिसको हम ए बार से शो करते हैं। अगर मैं किसी पैरामीटर के ऊपर बार लेता हूं तो उसे वेक्टर क्वांटिटी कहा जाता है, अगर उसके ऊपर बार नहीं होगा तो उसे हम स्केलर क्वांटिटी कहते हैं। सिंपल सा लॉजिक है, अगर कोई बॉडी एक ही जगह पे कंटिन्यू मोशन में नहीं है तो उसे स्केलर क्वांटिटी कहेंगे, पर अगर वो बॉडी पे एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई किया जाता है then body will be changing their quantity from scalar quantity to vector quantity. Definition में और एक बार क्लियर करता हूं, जिस क्वांटिटी का सिर्फ मैग्नीट्यूड कंसिडर किया जाता है उसे हम स्केलर क्वांटिटी कहते हैं, पर जिस क्वांटिटी को both magnitude as well as direction होता है उसे हम कहेंगे vector quantity. Okay, now we move toward the next part, just concentrate on the screen. Physics में क्या होता है, मैक्सिमम रेफरेंस बुक में एक वर्ड को अलग-अलग वर्ड से नॉमिनेट किया गया या प्रोनाउंसिएट किया गया है। समटाइम्स किसी बॉडी को पार्टिकल भी आप कह सकते हो और किसी पार्टिकल को सब्सटेंस भी आप कह सकते हैं। डेफिनेशंस में एंट्री करने से पहले यहाँ पे मैं कुछ कंसेप्ट्स आपके क्लियर करना चाहता हूँ। जस्ट इमेजिन कीजिए कि मेरे पास एक स्टोन है या कोई भी एक पत्थर है जिसको मैंने यहाँ, यहाँ पे एक प्लेटफॉर्म पे रखा है। अगर मैंने किसी स्टोन को यहाँ पे प्लेटफॉर्म पे रखा है, वो स्टोन जो है जिसका मास है कैपिटल एम और एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी होगी। अगर मैं एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की बात कर रहा हूँ तो एक वेक्टर उसके ऊपर ड्रॉ किया जाता है जो भी डाउनवर्ड साइड में आता है because of gravitational force. ठीक है, अभी तो हम वेक्टर की बात नहीं कर रहे हैं, अभी तो सिर्फ हम बात कर रहे हैं स्टोन को एक प्ले, प्ले, प्लेन प्लेटफॉर्म पे रखा गया है। अगर वो स्टोन एक ही जगह पे जो अपनी जगह चेंज नहीं कर रहा तो उसे कहा जाता है रेस्ट कंडीशन। पर फॉर्चुनेटली अगर मैं इस स्टोन पे एक साइड से एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई करता हूँ, I said external force, तो stone will be changing their position from one position to the another position. इसका मतलब स्टोन ने इतना डिस्टेंस यहाँ से कवर किया, जितना भी डिस्टेंस इसने कवर किया है उसे कहा जाता है यस बार, और फिजिक्स में उसको कहा जाता है डिस्प्लेसमेंट। ओके, तो यहाँ पे मैं आपकी एक चीज़ क्लियर करना चाहता हूँ, जब बॉडी रेस्ट कंडीशन में होती है तो उसका मास वहाँ पे प्रेजेंट होगा, पर velocity, acceleration, force and torque, ये जो चार पैरामीटर्स होंगे वो यहाँ पे जीरो होंगे। पर अगर कोई बॉडी मोशन में आती है तो वहाँ पे फोर पैरामीटर्स कंसिडर किए जाते हैं। सबसे पहले तो क्या होगा, बॉडी एक्सेलरेट होना स्टार्ट होगी। क्यों? क्योंकि मैंने बॉडी पे एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई किया, बॉडी में स्पीड आ जाएगी जिसको कहा जाता है वेलोसिटी। और समटाइम अगर बॉडी सर्कुलर मोशन क्रिएट करती है तो उसे टॉर्क भी कहा जाता है। अगर ये फोर पैरामीटर्स के तरफ मैं देखता हूँ तो ये जो सारे क्वांटिटीज है उसे हम वेक्टर क्वांटिटीज कहेंगे। ठीक है, अगर कोई बॉडी रेस्ट कंडीशन में होगी तो इस सब की वैल्यू जो होगी वो जीरो होगी, पर अगर कोई बॉडी मोशन में आती है तो सब जो क्वांटिटीज है उसकी वैल्यू नॉन जीरो होगी। नॉन जीरो को मतलब वो एक तो पॉजिटिव होगी या negative, depend upon the situation and depend upon the direction. Okay, now we move the first quantity when the body is in motion, जिसको मैं यहाँ पे मेंशन करता हूँ कॉल्ड एज डिस्प्लेसमेंट। अगर मेरे हिसाब से देखा जाए तो डिस्प्लेसमेंट्स को यस बार से शो किया जाता है, जैसे मैंने वही ऊपर एक एग्जांपल लिखा है। अगर मैं किसी बॉडी को एक साइड से फोर्स अप्लाई करता हूँ then the body will be changing their position from one position to the another position. तो इस पोजीशन को कहा जाता है इनिशियल पोजीशन और इस पोजीशन को कहा जाता है फाइनल पोजीशन। और इनिशियल और फाइनल पोजीशन के बीच में जो भी डिस्टेंस कवर होगा उसे कहा जाता है डिस्प्लेसमेंट। तो उसकी डेफिनेशन मैं यहाँ पे मेंशन करता हूँ, the distance covered by a body from initial to its final position. Simple सा लॉजिक है, जब बॉडी अपनी जगह चेंज करती है, जब वो बॉडी डिस्टेंस कवर करती है उसे कहा जाता है डिस्प्लेसमेंट। मैं इसको यहाँ पे मेंशन करता हूँ, जो जो डिस्प्लेसमेंट होता है ना उसको यस बार से शो किया जाता है। मैं पहले ही बता रहा हूँ मैंने यहाँ पे बार क्यों लिया है, क्योंकि हमने ऑलरेडी देखा था इसे कहा जाता है वेक्टर क्वांटिटी। क्यों? क्योंकि बॉडी में डायरेक्शन है, that means the body is in motion. Okay, अगर मैं यूनिट की बात करता हूँ तो इसका जो एम के एस यूनिट है उसे कहा जाता है मीटर, पर अगर मैं सी जी एस यूनिट की बात करता हूँ तो उसका यूनिट है सेंटीमीटर। क्यों? क्योंकि बॉडी डिस्टेंस कवर करती है और फिजिक्स में डिस्टेंस का यूनिट है मीटर और centimetre. Okay, so that's why this is called as a displacement. Now we move toward the second definition, that is called as a velocity. अगर मैं वेलोसिटी की बात करता हूं तो वेलोसिटी को शो किया जाता है स्मॉल we बार से। स्मॉल we से इसको क्यों शो किया जाता है? क्योंकि कैपिटल वी का मीनिंग वोल्टेज भी होता है, समटाइम उसे वॉल्यूम भी कहा जाता है, इसलिए वेलोसिटी को स्मॉल we बार से शो किया जाता है। वेलोसिटी का मतलब होता है स्पीड। अगर कोई बॉडी मोशन में होती है तो उसे हम वेक्टर क्वांटिटी कहेंगे। अगर मैं इसकी डेफिनेशन की बात करता हूँ तो डेफिनेशन बहुत ही ईजी है, हमें कुछ भी नहीं करना है। डेफिनेशन को रिमेम्बराइज करने के लिए डिस्प्लेसमेंट को डिवाइड करना है विथ रेस्पेक्ट टू टाइम से।
अगर मैं किसी भी डिस्टेंस को या डिस्प्लेसमेंट को टाइम से डिवाइड करता हूँ तो, तो उसे हम वेलोसिटी कहते हैं। तो मैं यहाँ पे उसकी डेफिनेशन मेंशन करता हूँ। It is defined as the rate of change of displacement. तो आपको यहाँ पे याद रखना है, आफ्टर ऑनवर्ड्स अगर मैं कभी रेट ऑफ चेंज ऑफ नाम का वर्ड लिखता हूँ तो उस क्वांटिटी को कंपेयर किया जाता है विथ रेस्पेक्ट टू टाइम से। अगर मैं विथ रेस्पेक्ट टू टाइम की बात करता हूं तो उस क्वांटिटी को डिवाइड किया जाता है विथ रेस्पेक्ट टू टाइम से। ओके, इसको मैं और मैं ऐसे भी लिख सकता हूं, it is also defined as the displacement covered by a body, okay, per unit time. तो यहाँ पे जो मैंने एक वर्ड यूज किया है पर यूनिट, इसका मीनिंग होता है डिवाइडेशन। ओके, तो आपको यहाँ पे रिमेम्बराइज करना है आफ्टर ऑनवर्ड्स। अगर मैं कभी पर यूनिट की बात करता हूँ तो इसका मीनिंग क्या है, मैं किसी क्वांटिटी को टाइम से डिवाइड कर रहा हूँ। ओके, तो एक तो चीज़ हमारी क्लियर है, जो वेलोसिटी होती है ना उसे डिनोट किया जाता है वी बार से। मैं पहले ही क्लियर किया है आपको, क्योंकि वेलोसिटी एक वेक्टर क्वांटिटी है। अगर मैं फार्मूले की बात करता हूं तो मैं यहाँ पे उसको मेंशन करता हूं, it is expressed as velocity is defined as rate of change of displacement. तो इसका जो ओरिजिनल फार्मूला बनता है v bar is nothing but d s bar by d t. Mathematics को डी बाय डी टी को कहा जाता है डेरिवेटिव। ओके, पर अगर मैं फिजिक्स में उसको कंसिडर करता हूं तो समटाइम्स उसको कहा जाता है रेट ऑफ चेंज। इसका और एक फार्मूला है, उसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ without derivative, v bar is nothing but s bar upon small t. आपको सो एक चीज़ पता ही है, ये जो डिस्प्लेसमेंट होती है ना उसको मीटर से मेजर किया जाता है और टाइम को मेजर किया जाता है सेकंड। तो इसका यूनिट क्या बनेगा वो देखिए, Its MKS unit is meter per second, but its CGS unit is centimeter per second. क्यों? क्योंकि टाइम को आप किधर भी लेके जाइए, किसी भी सिस्टम ऑफ यूनिट में लेके जाइए, टाइम का यूनिट कांस्टेंट ही रहता है, जिसको हम सेकंड कहेंगे। ठीक है, तो वेलोसिटी का मीनिंग क्या है? It is defined as rate of change of displacement. Sometime it is also defined as the displacement covered by a body with respect to the time. Actually उसको वी बार से शो किया जाता है, जिसका ओरिजिनल फार्मूला है S bar upon T. Okay, और इसका स्टैंडर्ड यूनिट है मीटर पर सेकंड, और इसका सीजीएस यूनिट जो है उसे कहा जाता है centimetre per second. Now we move toward the third definition.
that is speed. Actually speed को फिजिक्स में कैपिटल एन से शो किया जाता है। ओके, मैक्सिमम स्टूडेंट को अभी भी कंफ्यूजन होता है कि यार स्पीड एंड वेलोसिटी का यूनिट सेम है तो डेफिनेशन भी सेम होगी। हाँ, मैं एग्री करता हूँ, दोनों की डेफिनेशन यहाँ पे सेम है, पर एक्चुअली दोनों में डिफरेंस क्या है वो मैं आपके यहाँ पे क्लियर कर देता हूँ। सबसे पहले तो इसकी डेफिनेशन देखिए, defined as distance covered by a body per unit time. देखिए सिर्फ वर्ड का डिफरेंस है। अगर मैं ऊपर डिस्प्लेसमेंट यूज करता हूं तो उसे हम वेलोसिटी कहेंगे, पर अगर मैं उसके जगह पे रिप्लेस करके डिस्टेंस यूज करता हूं तो उसे हम स्पीड कहेंगे। इससे इसमें चेंजेस क्या आते हैं वो आपको मैं बताता हूं। जिसके मैंने आपको बताया it is denoted by capital N, जिसको मैं एक्सप्रेस करता हूं distance covered by a body per unit time. जिसके लास्ट फार्मूले में मैंने लिखा था v bar is nothing but S bar upon T, पर यहाँ पे मैंने लिखा है only D upon T. D का मीनिंग होता है डिस्टेंस, जिसका यूनिट है मीटर, टाइम का यूनिट है सेकंड। तो इसका जो एम के एस यूनिट बनता है वो है मीटर पर सेकंड, पर अगर मैं इसके सी जी एस यूनिट की बात करता हूँ तो वो है सेंटीमीटर पर सेकंड। तो एक्चुअली इन दोनों में डिफरेंस क्या है, तो सिंपल सा लॉजिक है। अगर मैं वेलोसिटी की बात करता हूं तो उसके ऊपर बार लिखा जाता है, that means it is a vector quantity. पर अगर मैं सिर्फ स्पीड की बात करता हूं तो उसे इस वेक्टर क्वांटिटी नहीं कहा जाता, उसे कहा जाता है स्केलर क्वांटिटी। क्यों? क्योंकि वेलोसिटी के डेफिनेशन में डिस्प्लेसमेंट का हमने यूज किया है और स्पीड के डेफिनेशन में हमने सिर्फ डिस्टेंस का यूज किया है। अगर मैं डिस्टेंस को कंसिडर करता हूं तो डिस्टेंस एक ऐसी फंडामेंटल क्वांटिटी है जिसके ऊपर बार नहीं लिखा जाता, तो उसको सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है, डायरेक्शन नहीं होता। So that's why it is called as a scalar. तो आपको रिमेम्बराइज करना है इन फ्यूचर के लिए, ये जो वेलोसिटी होती है ना उसे हम वेक्टर क्वांटिटी कहते हैं और स्पीड को हम कहते हैं scalar quantity. Okay, now we move toward the next definition, that is number 4, जिसका नाम है एक्सेलरेशन, जिसको शो किया जाता है ए बार से, not capital A, it's a small A. क्यों? क्योंकि कैपिटल ए का मीनिंग मैथमेटिक्स में होता है एरिया और समटाइम फिजिक्स में उसको एम्पियर से भी शो किया जाता है, इसलिए आपको याद रखना है एक्सेलरेशन को ए बार से शो किया जाता है। जैसे मैंने आपको बताया था वेलोसिटी के डेफिनेशन से पहले कि वेलोसिटी के डेफिनेशन में सिर्फ डिस्प्लेसमेंट को टाइम से डिवाइड किया था, वैसे ही एक्सेलरेशन की डेफिनेशन रिमेम्बराइज करने के लिए वेलोसिटी को टाइम से डिवाइड करना है। तो यहाँ पे उसके डेफिनेशन ऐसे बनेगी, defined as The rate of change of velocity. जैसे कि मैंने आपको पहले ही क्लियर किया था, रेट ऑफ चेंज का मतलब होता है डेरिवेटिव, जिसको और में आप ऐसे भी लिख सकते हो, also defined as the velocity of a body per unit time. Simple है, पर यूनिट टाइम। पर यूनिट का मतलब क्या होता है, आपको उसको डिवाइड करना है। किसको डिवाइड करना है? वेलोसिटी को डिवाइड करना है विथ रिस्पेक्ट टू टाइम से, ठीक है। अगर मैं इसके नोटिफिकेशन की बात करता हूं तो मैंने आपसे पहले ही कहा था ये जो शो किया जाता है वो ए बार से शो किया जाता है। अगर मैं इसके फार्मूले की बात करता हूं तो acceleration is defined as rate of change of velocity, so it's can be written as d v by d t. ये आपका बन गया ओरिजिनल फार्मूला। इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, acceleration is also defined as the velocity acts on a body per unit time. अगर मैं डेरिवेटिव का फार्मूला लेना चाहता हूं तो पहला फार्मूला लीजिए, अगर मैं नहीं लेना चाहता तो दूसरा फार्मूला लीजिए। इसका यूनिट आप आराम से बना सकते हो। वेलोसिटी का यूनिट होता है मीटर पर सेकंड और टाइम का यूनिट है सेकंड। दोनों के बीच में डिवाइडेशन है तो इसको थोड़ा सॉल्व कीजिए। ये जो सेकंड है वो डिनोमिनेटर में जाएगा, metre upon second into second, तो इसका जो एम के एस यूनिट बनता है स्टैंडर्ड, तो वो बनता है मीटर पर सेकंड का स्क्वायर, और इसका जो सी जी एस यूनिट बनता है वो बनता है सेंटीमीटर पर सेकंड स्क्वायर। ओके, तो आपको याद रखना है, अगर मैं सिर्फ वेलोसिटी की बात करता हूं तो यूनिट है मीटर पर सेकंड, पर अगर मैं एक्सेलरेशन की बात करता हूं तो यूनिट है मीटर पर सेकंड का स्क्वायर। ओके, अभी एक्सेलरेशन का मीनिंग क्या है वो आपको मैं पहले क्लियर करता हूं। जब भी कहीं किसी बॉडी पे एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई किया जाता है तो बॉडी थोड़ी थोड़ी एक्सेलरेट करना स्टार्ट करती है। जैसे ही बॉडी एक्सेलरेट करती है ना, इसका मतलब उसमें चेंजेस आते हैं और बॉडी मोशन की तरफ जाने में ट्राई करती है, कोशिश करती है। अगर वो बॉडी की स्पीड बढ़ती है तो उसे एक्सेलरेशन कहा जाता है, और अगर बॉडी की स्पीड कम होती है तो उसे रिटार्डेशन कहा जाता है। एक्सेलरेशन का मतलब होता है पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट और डी एक्सेलरेशन और रिटार्डेशन का मतलब होता है negative displacement. Okay, now the next definition, that is number 5, called as a force. Force is the, according to me one of the most important quantity according to the physics. Okay, actually ये जो फोर्स होता है ना उसको कैपिटल एफ से शो किया जाता है और जिसके ऊपर बार लिखा जाता है। क्यों? कॉमन सेंस की बात है, जो फोर्स होता है उसे स्केलर क्वांटिटी कहा जाता है। अब फोर्स की डेफिनेशन क्या है? सिंपल है। अगर किसी बॉडी को मैं बाहर से एक फोर्स अप्लाई करता हूं तो बॉडी का मास तो कांस्टेंट ही रहेगा, पर उसके साथ उस बॉडी का एक्सेलरेशन भी लिया जाता है।
That means body will be change, changing their position from rest to the motion. अगर मैं उसके साथ उसका एक्सेलेरेशन भी लेता हूं तो यहाँ पे दो क्वांटिटीज बनते हैं, मास एंड एक्सेलेरेशन। तो हमें क्या करना है, इन दोनों क्वांटिटी को मल्टीप्लाई करना है, तभी आपको फोर्स की डेफिनेशन मिलेगी। तो डेफिनेशन मैं यहाँ पे लिखता हूँ, it is defined as the product of mass of a body and its acceleration. Okay, हमने क्या किया, बॉडी के मास को बॉडी के एक्सेलरेशन के साथ मल्टीप्लाई किया, तभी हमें डेफिनेशन मिली फोर्स की। एक्चुअली जो फोर्स होता है उसको शो किया जाता है न्यूमेरिकल्स में एफ बार से। अगर मैं उसके फार्मूले की बात करता हूं तो सिंपल फार्मूला है। अगर मैं वेक्टर प्रोडक्ट वेक्टर के फॉर्म में फार्मूला लिखना चाहता हूं तो F bar is nothing but mass of a body cross A bar. ये जो फार्मूला मैंने यहाँ पे लिखा है उसे वेक्टर फॉर्म कहते हैं हम। अगर इसी फार्मूले को मैं स्केलार फॉर्म में कन्वर्ट करता हूँ तो वहाँ पे क्रॉस नहीं यूज़ किया जाता, वहाँ पे यूज़ किया जाता है force is nothing but M dot A. Okay, तो यहाँ पे मैंने इसके दो फार्मूले लिखे हैं, the one formula is in vector form but another formula it is in scalar form. तो आपको रिमेम्बराइज करना है force is nothing but the multiplication of mass into acceleration. अब इसका यूनिट की तरफ हम देखते हैं, यूनिट बहुत ही ईजी है इसका। जैसे मैंने आपको बताया था मास का यूनिट है किलोग्राम। अगर कभी मल्टीप्लिकेशन आता है ना तो वहाँ पे आपको एक छोटी लाइन देनी है, और एक्सेलेरेशन का यूनिट है मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो जिसके आप यहाँ पे देख सकते हो इसके तीन यूनिट्स हैं। अगर मैं एम के एस की बात करता हूँ तो स्टैंडर्ड यूनिट बनेगा kilogram metre per second square. अगर मैं सी जी एस की बात करता हूँ तो यूनिट बनेगा ग्राम सेंटीमीटर पर सेकंड स्क्वायर। पर अगर मैं एस आई यूनिट की बात करता हूं तो उसका स्टैंडर्ड यूनिट है न्यूटन। आपने कभी न्यूटन पढ़ा होगा तो एक्चुअली ये जो न्यूटन होता है ना वो फोर्स का यूनिट है। रेफरेंस बुक में दिया गया है, इसका जो सी जी एस यूनिट है उसे कहा जाता है डाइन। तो आपको इसके चार यूनिट रिमेम्बराइज करने हैं। The M K S unit of force is kilogram dot metre per second square, C G S unit is gram centimetre per second square, S I unit is newton and the C G S unit is dyne. तो आपको याद रखना है, कभी भी आपके सामने फोर्स क्वांटिटी आती है तो आपको न्यूटन का यूनिट याद रखना है। ओके, तो ये हो गया हमारी fifth quantity that is called as a force. It may be internal और external. Now I am moving to the next bit. जैसे मैंने फोर्स को प्रायोरिटी दी वैसे मैं टॉर्क को भी प्रायोरिटी देता हूँ, क्यों किसी भी बॉडी पे जब हम एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई करते हैं, अगर वो बॉडी वहाँ पे रोटेशंस क्रिएट करते हैं तो वहाँ पे वो टॉर्क एक्ट होता है। तो यहाँ पे मैं कंसेप्ट क्लियर करना चाहता हूँ।
अगर मैंने किसी भी बॉडी पे फोर्स अप्लाई किया एक्सटर्नली, अगर वो बॉडी इस तरह से डिस्प्लेसमेंट प्रोड्यूस करते हैं तो उसे हम फोर्स कहेंगे। पर अगर मैं किसी बॉडी को ऐसा फोर्स अप्लाई करता हूँ टेंजेंशियल, जिसके वजह से वो बॉडी खुद के साइड में अराउंड में रोटेट होती है, I said rotate होती है, तो उसे फोर्स नहीं कहा जाता, उसे कहा जाता है टॉर्क। तो टॉर्क की डेफिनेशन क्या है, जिसका आप स्क्रीन पे देख सकते हो। Torque is nothing but multiplication of force acts on a body into its perpendicular distance. तो आपको कुछ भी नहीं करना है, फोर्स को मल्टीप्लाई करना है परपेंडिकुलर डिस्टेंस से, तो उसे हम टॉर्क कहेंगे। तो डेफिनेशन है, defined as the product of force acts on a body into a perpendicular distance. जैसे कि मैंने आपसे पहले ही कहा था, अगर आप किसी भी फोर्स को परपेंडिकुलर डिस्टेंस से मल्टीप्लाई करते हैं तो फिजिक्स में उसको टॉर्क कहा जाता है। मैं पहले ही क्लियर कर रहा हूं, अगर कोई बॉडी लीनियर मोशन क्रिएट करती है तो वहां पे टॉर्क जीरो होगा, पर अगर कोई बॉडी एंगुलर मोशन या सर्कुलर मोशन या रोटेशनल मोशन क्रिएट करती है तो वहां पे टॉर्क प्रेजेंट होगा। एक्चुअली जो टॉर्क होता है ना, उसे शो किया जाता है टो से। टो का सिंबल होता है ऐसा, जिसके ऊपर बार भी लिखा जाता है। क्यों? क्योंकि इसे वेक्टर क्वांटिटी कहा जाता है। ओके, अगर मैं उसके फार्मूले की बात कर रहा हूं, it is expressed as torque is nothing but multiplication of force acts on a body into its perpendicular distance. तो ये इस फार्मूले के हम उसका वेक्टर फॉर्म कहेंगे। अगर मैं इसी फार्मूले को स्केलर फॉर्म में कन्वर्ट करता हूं तो tau is nothing but F into small D. तो यहाँ पे बन गया उसका फार्मूला, जिस फार्मूले में सीधा सीधा मेंशन किया गया है कि फोर्स को मल्टीप्लाई करना है उसके परपेंडिकुलर डिस्टेंस से। अब हम यूनिट की बात करते हैं। फोर्स का यूनिट है न्यूटन और डिस्टेंस का यूनिट है मीटर, तो इसका जो स्टैंडर्ड यूनिट बनता है वो है न्यूटन मीटर। ठीक है, बहुत ही इजी है। अगर मैं सिर्फ न्यूटन की बात करता हूं तो उसे हम फोर्स कहेंगे, पर अगर मैं न्यूटन मीटर की बात करता हूं तो उसे हम टॉर्क कहेंगे। Okay, now I am moving toward the next bit. जो हमारा नेक्स्ट बिट है वो थोड़ा इलास्टिसिटी पे डिपेंड करता है। अब ये इलास्टिसिटी में कौन से दो डेफिनेशन पे सबसे ज्यादा फोकस किया जाता है, तो उसे कहा जाता है स्ट्रेस एंड स्ट्रेन। इसका मैं एक इजी एग्जांपल आपको देता हूं, स्क्रीन पे फोकस कीजिए प्लीज।
दोनों भी डेफिनेशन को रिमेम्बराइज करने के लिए आपको एक सिंपल सा एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ। जस्ट इमेजिन कीजिए कि आपके पास एक रबर बैंड की एक स्ट्रिप है। I said rubber band क्योंकि आपको तो पता ही है हमारे नेचर में दो टाइप्स के बॉडी एग्जिस्ट है, प्रेजेंट है। एक बॉडी को कहा जाता है इलास्टिक बॉडी और दूसरे बॉडी को कहा जाता है नॉन इलास्टिक। इलास्टिक का मतलब क्या होता है? अगर मैं उस बॉडी पे कितना भी फोर्स अप्लाई करता हूं तो बॉडी उसके ओरिजिनल पोजीशन में कम बैक करती है, तो उसे हम इलास्टिक कहेंगे। पर अगर मैं किसी बॉडी पे फोर्स अप्लाई करता हूं, अगर बॉडी का शेप एंड साइज चेंज नहीं होगा तो उसे हम नॉन इलास्टिक बॉडी कहेंगे। फिजिक्स में नॉन इलास्टिक बॉडी को रिजिड बॉडी भी कहा जाता है। सिंपल सा फॉर्म है, ऐसी बॉडी जिस पे फोर्स अप्लाई करने से साइज एंड शेप चेंज नहीं होगा तो उसे नॉन इलास्टिक बॉडी कहते हैं। नॉन इलास्टिक बॉडी को रिजिड बॉडी भी समटाइम्स कहा जाता है, हंड्रेड परसेंट कहा जाता है ऐसा नहीं है, वो आपको नेक्स्ट बिट में क्लियर हो जाएगा, नेक्स्ट चैप्टर में ये कंसेप्ट आपकी क्लियर हो जाएगी। जैसे मैंने आपको बताया था, जस्ट इमेजिन कीजिए मेरे पास एक रबर का बैंड है, जैसे आप स्क्रीन पे देख ही सकते हो। मैंने क्या किया, इस रबर बैंड को दोनों तरफ से खींचा, मैंने इधर से भी एक फोर्स लगाया, इधर से भी फोर्स लगाया। जैसे मैं दोनों तरफ से इक्वल फोर्स उस पर अप्लाई करता हूं तो इलास्टिक बैंड की यहाँ पे लेंथ बढ़ जाएगी। जैसे इलास्टिक बैंड की यहाँ पे लेंथ बढ़ती है तो लेंथ बढ़ती है तो ये जो शेडेड पोर्शन है, पोर्शन में यहाँ पे दिखा रहा हूँ, उसे कहेंगे हम इंक्रीजिंग लेंथ। जब इसकी जो इंक्रीजिंग लेंथ है वो है कैपिटल एल, तो कॉमन सेंस की बात है, यहाँ पे अगर लेंथ बढ़ती है तो थिकनेस क्या होती है, कम होती है। इसका मतलब अगर मैं किसी भी बॉडी का शेप चेंज करने के लिए अगर उसके ऊपर फोर्स अप्लाई करता हूँ तो फिजिक्स में उसको स्ट्रेस कहा जाता है। स्ट्रेस का मीनिंग होता है एग्जैक्टली प्रेशर। ओके, अगर मैं उस बॉडी का शेप चेंज करने के लिए कोशिश करता हूं तो उसे हम स्ट्रेस कहेंगे। तो स्ट्रेन का मीनिंग क्या है, जैसे ही मैंने उस बॉडी पे जो फोर्स अप्लाई किया था वो फोर्स मैंने ऊपर उस पर निकाल दिया। जैसे मैंने उसको रबर बैंड को दोनों तरफ से खींच के रखा था तो मैंने क्या किया, वो फोर्स रिलैक्स कर दिया, मतलब मैंने उस रबर बैंड को छोड़ दिया। जैसे ही मैं उस रबर बैंड को छोड़ देता हूं, body will be come back to its original position. इसका मतलब जो भी इंक्रीजिंग लेंथ है वो हमारे जीरो होगी, और जैसे ही बॉडी उसके ओरिजिनल पोजीशन पे वापस आती है तो उसको फिजिक्स में कहा जाता है स्ट्रेन। ओके, तो मैं पहले ही क्लियर कर रहा हूं, अगर मैं किसी बॉडी का शेप चेंज करता हूं तो बॉडी पे प्रेशर ऐड किया जाता है तो उसका एरिया भी चेंज होगा, उसे कहा जाता है स्ट्रेस। पर अगर बॉडी वापस कम बैक करती है तो उसे कहा जाता है स्ट्रेन। तो सबसे पहले मैं स्ट्रेस पे फोकस करता हूं।
एक्चुअली जो स्ट्रेस होता है वो किसी भी पैरामीटर से शो नहीं किया जा सकता, क्योंकि स्ट्रेस को न्यूमेरिकल्स में स्ट्रेस नाम के वर्ड से ही शो किया जाता है, उसका कोई अलग से नोटिफिकेशन नहीं है। जिसके आपको मैंने पहले ही कहा था, अगर मैं किसी भी बॉडी को बाहर से फोर्स लगाता हूँ, इन द सेंस उसे समटाइम्स प्रेशर भी कहा जाता है, पर मैं यहाँ पे अभी उसको प्रेशर नहीं कहूँगा, मैं वहाँ पे उसको फोर्स कहूँगा। जैसे भी आप इलास्टिक बॉडी पे फोर्स अप्लाई करते हो तो बॉडी का एरिया भी वहाँ पे चेंज होता है। तो यहाँ पे आपको दो वर्ड्स पे फोकस करना है, पहला वर्ड है कॉल्ड एज अ फोर्स और दूसरा वर्ड है कॉल्ड एज एरिया। अगर मैं किसी फोर्स को एरिया से डिवाइड करता हूँ तो हमें वहाँ पे स्ट्रेस की डेफिनेशन मिलती है। तो यहाँ पे मैं उसको मेंशन करता हूँ, it is defined as the force acts on a body per unit area. जैसे मैंने आपसे पहले ही कहा था, अगर मैं किसी भी फोर्स को चेंजिंग एरिया से डिवाइड करता हूं तो उसे हम स्ट्रेस कहेंगे। जैसे कि इसका फार्मूला है, it is expressed as stress can be written as the force acts on a body per unit area, जिसको शो किया जाता है capital F bar upon capital A. तो ये बन गया उसका ओरिजिनल फार्मूला। अगर हम इसका यूनिट देखते हैं तो आपको एक चीज़ तो पता ही है, force is always measured in newton and the area is measured in meter square. So standard unit of stress is newton per meter square. Understand? तो उसे कहेंगे हम स्ट्रेस। जैसे मैंने आपसे पहले ही कहा था, स्ट्रेस इज नथिंग बट किसी भी बॉडी पे जो फोर्स अप्लाई करते हैं उस फोर्स को आपको डिवाइड करना है with respect to changing area से, तो उसे हम स्ट्रेस कहेंगे। अगर मैं उसके अपोजिट की बात करता हूं तो उसे हम स्ट्रेन कहेंगे। स्ट्रेन की डेफिनेशन भी बहुत ही ईजी है। It is defined as the ratio of change in dimension to the original dimension. Dimension का मतलब क्या होता है, कौन सा भी, इसको हम लेंथ कह सकते हैं, एरिया कह सकते हैं, वॉल्यूम कह सकते हैं। जितने भी डायमेंशंस उसके चेंज हुए, अगर उसको मैं उसके ओरिजिनल डायमेंशन से डिवाइड करता हूँ तो उससे हम उसका रेशो कहेंगे और उसी रेशो को कहा जाता है स्ट्रेन। जिसके मैंने आपसे एक पहले ही कहा था, स्ट्रेस और स्ट्रेन के लिए कोई अलग से पैरामीटर नहीं है, उसको उसके नाम से ही शो किया जाता है। जैसे कि मैं यहाँ पे उसका फार्मूला लिखता हूँ, it is expressed as strain is nothing but the ratio. Ratio का मीनिंग क्या होता है, जिसका एक न्यूमरेटर और एक डिनोमिनेटर होता है। जो भी क्वांटिटी हम लाइन के ऊपर लिखते हैं उसको हम न्यूमरेटर कहते हैं और जो भी क्वांटिटी हम उस लाइन के नीचे लिखते हैं तो उसे हम डिनोमिनेटर कहते हैं। So strain is defined as the ratio of Change in dimension to the original dimension. ठीक है, तो ये बन गया उसका original formula, change in dimension to the original dimension. Just imagine कीजिए मैं रबर बैंड को दोनों तरफ से खींच रहा हूं तो उसकी लेंथ वहां पे बढ़ती है। तो ऊपर अगर लेंथ चेंज होती है तो यूनिट है मीटर, और लेंथ हमारा ओरिजिनल शेप में वापस आती है तो उसका भी यूनिट है मीटर। तो metre and metre both are get cancel, so that's why it is called as a unitless quantity. Understand? इसका मतलब क्या है, स्ट्रेस का यूनिट होता है पर स्ट्रेन का यूनिट नहीं होता, इसलिए स्ट्रेन का यूनिट नहीं होता, इसलिए उसको कहा जाता है यूनिटलेस क्वांटिटी। तो ये कुछ ब्रीफ इंट्रोडक्शन है फिजिक्स के बारे में, फिजिकल फंडामेंटल क्वांटिटीज के बारे में जो आपको पता होनी चाहिए। ऐसे और बहुत सारी क्वांटिटीज हैं जिसको मैं नेक्स्ट वीडियो में इजीली आपको प्रिपेयर कर दूंगा। तो आपको सिर्फ जितना मैंने अभी पढ़ा है उसको अच्छी तरह से रिमेम्बराइज करना है, किस पैरामीटर को किस चीज़ से शो किया जाता है वो आपको पता होना चाहिए, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ उसके फार्मूला और उसका यूनिट आपको पता होना चाहिए। अगर आपको ये कंफ्यूजन है कि सर ने यहाँ पे तीन अलग-अलग से सिस्टम ऑफ यूनिट शो किए, like S I, like M K S और लाइक सी जी एस, वो आपका फंडा क्लियर हो जाएगा यूनिट नंबर वन में, जिसको कहा जाता है फिजिकल वर्ल्ड और यूनिट और मेजरमेंट। ठीक है, अगर आपको न्यू कमर्स को किसी इस क्वांटिटी में कोई भी क्यूरी है तो आप इजीली उस वीडियो के नीचे कमेंट में क्वेश्चन लिख सकते हो या उसको कमेंट कर सकते हो। रही बात, मैंने आपसे पहले ही क्लियर किया था वीडियो स्टार्ट होने से पहले, अगर आपको किसी भी कोर्स के बारे में जानकारी चाहिए तो आपको लॉग ऑन करना है W W W dot Ankush Gutte dot com पे, जिसके ऊपर मैंने पूरी इंफॉर्मेशन वहाँ पे डाली है। आप कोई भी डिजिटल बुक्स या ई बुक्स या जर्नल्स फिजिक्स के रिलेटेड किसी भी सब्जेक्ट से रिलेटेड इजीली डाउनलोड कर सकते हो। ओके, तो यहाँ पे मैं आज का लेक्चर पॉज करता हूँ। जो रिमेनिंग डेफिनेशंस है वो आपको सेकंड लेक्चर में मिल जाएंगे। Okay, now stay home, stay safe, have a nice day. Now you see you soon in another lecture.